सोने के भाव ने तोड़ दिये सारे रिकॉर्ड नमशकर दोस्तो बुलियन मार्कित में भुद्वार को सोना नए शिखर पर पहुँच गया है 15 एपरल 2020 को सोने चांदी के रेट में भारी उशाल देखने को मिल रहा है आज 10 गराम सोने के रेट अब तक के सबसे उचे सतर पर पहुँच गया है गोल्ड 999 में आल टाइम रिकॉर्ड बनाते हुए आज 442 रुपे उशाल के साथ 46,444 रुपे प्रती 10 गराम पर पहुच गया है सौंबार को यह 46,034 रुपे प्रती 10 गराम पर पहुच कर एक नया रिकॉर्ड बनाया था आज यह रिकॉर्ड भी तूट गया है पिछले 3 कारो बारी दिनों में 3 रिकॉर्ड है घर बैठे खरीडे सूना वह भी लोकडाउन में सरकार देर ही है मौका वही चांदी वी 550 रुपे प्रती किलोग्राम महंगी होकर 43,445 रुपे पर पहुच गई है बता दे के करोना महा मारी को रोकने के लिए देश में लोकड़न अब 3 मई तक भड़ा दिया गया है दिल्ली समेथ पूरे देश के सराफा बजार बंद है इंडियन बुलियन एंड ज्वेलर्स असोसियेशन की वेबसाइड के मताबिक आज सोने चांदी के रेट इस प्रकार रहे बता दे कि असोसियेशन दिन में दो बार सोने चांदी का रेट अपडेट करता है इंडियन बुलियन एंजवेलर्स एसोसियेशन दिली के मीडिया पर भारी राजेश खोसला के मताबिक देश भर में 14 सेंट्रों से सुने चांदी का करंट रेट लेकर इसका आस्थ मुलय बताता है और लॉक्डॉन में भी कुछ फर्मो को कारोबार करने की मंजूरी मिली हुई है खोसला कहते हैं कि सूने चांदी का क्रंट रेट या जूं कहें हाजिर भाव अलग-लग जगा पर अलग-लग हो सकते हैं पर इनकी कीमतों में मामूली अंतर होता है वाइदा बजार में 10 ग्राम गोल्ड की कीमत 46,700 रुपे पार हादिर मांग में तेजी के कारण स्टोरियों के नए सोदे करने से बुद्दवार को वाइदा कारोबार में सोने का भाव 490 रुपे की तेजी के साथ 46,755 रुपे प्रती 10 ग्राम पर पहुँच गया मल्टी कोमडिटी एक्सचेंज में जून डलीवरी के लिए सोने का भाव 490 रुपे जाँ 1.1 प्रतीशत की तेजी के साथ 46,755 रुपे प्रती 10 ग्राम हो गया इसमें 17,493 लुट के लिए कारोबार हुआ इसी तरह अगस्तर ड्लीवरी के लिए सोने का भाव 440 रुपे जाँ 0.9 में प्रतीशत की भड़त के साथ 46,900 रुपे प्रती 10 ग्राम हो गया इसमें 2090 लुट के लिए कारोबार हुआ हलके वैशिक सतर पर न्यूयोक में सोने का भाव 1.12 प्रतीशत गिर कर 179.10 डॉलर प्रती ओस हो गया है दोस्तों अगर आपको हमारी जानकारी अठी लगी तो कमेंट करके बताएं लाइक और शेयर जरूर कीजी और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोच ऐसी खबरे आपके लिए लाते रहते हैं धन्यावाद